पर दोस्तों मेरा नाम है भूमाद रसीम और आप देख रहे हैं गुड़ अफट चनल तो आज कि यूडियो में हम एक वैक्टर शेफ लोगों डिजाइन करने जा रहे हैं जैसा कि आपने थामनेल पर देखा है यह जो लोगों अपने थामनेल पर देखा है हम ने इसी वीडि लाइव से और कुछ डिजाइन करके दिखाऊँगा हम हरोज आप आपके लिए एक नाए एक वीडियो लाजमी अप्लोड करते हैं एक वीडियो में हम सिंपल सा लोको डिजाइन करते हैं और उसको अगली वीडियो में हम उसको 3D करके दिखाते हैं अगर आपने हमारा Good Effort चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब कर लें तक हमारी आने वाली हर वीडियो को नोटिफेशन आपको मिलता रहे स्टार्ट करते हैं मैं कोरोल्डर 2018 वर निए इस्तमाल कर सकते हैं यह लोगों हम सरकल्स के मदद से लगाएंगे इसमें फिलिंग इसमाल नहीं होगी लेकिन इसमें जस्ट सरकल्स की मदद से लाइनों को बाद में कट किया जायगा मैं क्या करूँगा, यहां से सरकल लेलूँगा, लैपसी टू, लैपसी आम ने इसकी शाट कट की है कंट्रोल का बटन दबाते हुए मैं इस सरकल को इस तरह ड्रैग करूँगा तो यह सरकल चारो तरव से बराबर विल्कुल लगेगा कीबोर से पीक अबटन दबाएं के दिए सरकल पेज के सेंटर में चला जाएगा इसके बद हमने क्या करना है काउंटर टूल के मदद से इसको कुछ इस तरह से हमने ड्रैग कर लेना है अंदर की जाने यहां से आप इसकी जो कॉंटिटी है वो टू कर लें काउंटर स्टेप है जो टू कर लें और इसके जो दरम्यान फासला है आप यहां से कम ज्यादा कर सकते हैं इसको थोड़ा सा बढ़ा लें जैसा कि मैं कर रहा हूं जैसे कि मैं करूं अगर आप बिल्कुल इस तरह करेंगे तो आप बिल्कुल सेम टु सेम लोगों डेजाइन कर पाएंगे जब ये सरकल हमारे पास इस तरह लग जया तो हम इसको क्या करेंगे Ctrl K कर लेंगे या right click करके break apart भी करके Ctrl K इसके शार्ट करड़ गी है हम इसको control के करके भी circle जो लग लग कर सकते हैं सारे अब हमने क्या करना है इसी circle के copy कर लेनी है और कुछ इस तरह और हमने यह line एक दूसरे के बिल्कुल साथ लगा लेनी है कुछ इस तरह से ठीक है इन circle को थोड़ा छोड़ा कर ले अब हमने क्या करना है जो हमारे पास दिर्म्यान वाला सरकल है हमने इसको उठाना है और इसकी कोपी कर लेनी है यहां से हम उठा के साइड पर रखेंगे पहले जो हमने यह सरकल लगा है हैं इनको हम ग्रूप कर लेंगे कंट्रोल जी की मदद से और इस सरकल को सेलेक्ट करके सी का बटन दबाएंगे तो यह दूसरे के सेंटर में हो जाएंगे अब मैंने क्या करना है इसको थोड़ा सा नीचे की जानब लगा देना है तकरिवन यहां तक यहां पर जो इनके पॉइंट्स यहां पर जो टच हो रहे हैं इनसे थोड़ा सा नीचे की जानब लगा लें ताकि हमारे जो है लोगों बिल्कुल उसकी शेप बिल्कुल सही बन करने का इसको स्लेक्ट करें और यहां से कुछ इस तरह ड्रैक कर दें विर्चर टूल का मकसद होता है लाइनों को काट देना कुछ इस तरह ड्रैक कर दें और यहां से कुछ इस तरह कर दें यह देखें यह हमारे पास जो cut हो के जो बचा हिस्सा है यह हमारा logo है अब हमने क्या करना है keyboard से f12 press करना है लेकिन उस से पहले हमने क्या करना है यहां से भी हम एक दो cut देना चाहते हैं तो वह हम हम यहां से इस वारी लाइनों को कंट्रोल का बना दबाते हुए सेलेक्टिक करेंगे और यहां से कुछ इस तरह कौपी कर लेंगे अब हमने क्या करना है विट्चो टूल दोबारा इसमाल करना है और यहां से कुछ इसको यहां से काट देना है और इस लाइन को हमने यहां से क करना आफ भारह कब्तंट वटन दबाना है और से हम इसकी जो बढ़ा देंगे तकरिवरी करेंगे और यहां से करेंगे एक ही कि यहां हमारे पास फाईनिल लोगों के जिए रो कि आगी है यह आप यहां से जो नोट्स नेनर सके वह भांने 16 मिला देने हैं इसके लिसे हमने करना क्या है control u कर लें control q कर लें और यहां से साअरे total लोगों को select कर लें और यहां से वीज़े कर लें इसके बाद आपने क्या करना है एफ 10 shape tool की शार्ट कट किया shape tool इस्तमाल करें shape tool select करें इसके यह जो नोड्स हैं को सेलेक्ट करें और यहां से जोइन नोड्स पर क्लिक करेंगे तो यह हमारे बिल्कुल Corner Corner के साथ मिल जाएंगे इस तरह आप इनी Nodes को भी कुछ इस तरह कर लें इस तरह Nodes को Select कर लें और यहां से Join Nodes कर लें तो Corner to Corner सब मिल जाएंगे साथ में यह देखें यह हमारी Logo की जो Basic त्यार हो गई है अब नीचे हम Company का Name लेख सकते हैं इसको और Logo को Select करें और C का बटन दबाएंगे तो यह एक दूसरे के सेंटर में चले जाएंगे टेक्स्ट पे जाएं और Chain Case पे जाएंगे इसको Upper Case में कर दाएंगे तो यह सारे लफज बड़े लफजों में आ जाएंगे और जो Company का लफज है वो हम क्या करेंगे इसको बॉल्ड कर लेते हैं और कुछ इस तरह से और इसको थोड़ असा हम बड़ा कर लेंगे तो यह देखें यह हमारा Logo है Vector Shame में हमारे पास Logo त्यार हो गया है अगर आपको वीडियो का कोई भी पार्ट कहीं से भी समझ ना आए हो तो हमें कमेंट सेक्शिन में जाकर कमेंट करें मैं एंचल आपके हर स्वाल का जाब देने के लिए हमावक त्यार होंगा अगर आपने हमारा Good Effort चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे याने में हर वीडियो का नोट्यूकेशन आपको मिलता रहे मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक करना बहुत सा क्या रखिएगा अलाहाफिज